डिजिटल इंडिया केंदर सरकार के एक पहल है जिसका उद्देश सरकारी विभागों को देश की जनता के साथ जोड़ना है इसका उद्देश ये सुनिश्यत करना भी है कि बिना कागस की सिस्तिमाल के सरकारी सेवाई इलेक्ट्रॉनिक रूप से जनता तक पहुँच सके सबसे बड़ा फाइदा बैंकों को हुआ है डिजिटल होने से अब बैंकों में फी लोगों को लाइन लगा कर अपनी बारे का इंतजार नहीं करना पड़ता पैसा जमा करना हो या निकालना सभी प्रकार के लेंदेन अब पूरी तरह से डिजिटल हो गए हैं डिजिटल आने के बाद से बैंकों में बहुत फरक पड़ा है ग्रहकों के बीसुविदा बहुत ज़्यादा बढ़ गई है अब खाता खोलने जैसे सबसे छोटी चीज पैसा जमा करना है निकालना है बिजली का बिल देना है ट्रेन का टिकट बुक करना है पच्चों के लिए फीज देनी है इन किसी भी काम के लिए आपको बैंक आने के आवशकता नहीं है तो बैंकों के लिए बर्डन कम हुआ ही हो है डिजिटल आने के बाद से ग्रहकों के लिए बितने सारे ऑप्शन्स हो गए हैं कि हमारे नीचे एक यौस में चार्ट रखी अलग-लग मशीने र लोगों को अब घर बैठे अपने सरकारी बिलों का भुकतान करने में बड़ी मदद मिल रही है जिससे समय की बचट होने से विराहत महसूस कर रही है लेकिन आज डिश्टल से हमें फाइदा मिल रहा है कि हम अपने घर बैठे बैठे लोगों को पैसे ट्रास्पर कर देते हैं अपने बिजली का बिल जमा कर देते हैं तो कहीं ने कहीं डिश्टल से जो है कि आम आम्यों को काफी फाइदा हो रहा है वहीं सामाने सेवा केंद्रों से भी लोगों को बड़ी राहत मिली है लेंदिन के साथ ही अपने आवश्यक दस्तावेज बनाने के लिए इन केंद्रों की मदद ली जा रही है केंद्र सरकार ने पूरे देश में सामाने सेवा केंद्रों की स्थापना करके आम लोगों को पड़ी रहती है और डिजिटल इंडिया से कहीं न कहीं हम लोगों को फाइदा हुआ है क्यूंकि एक आमदनी का स्रोथ बढ़ गया है डिजिटल इंडिया के माध्यम से जैसे से सेंटर्स हैं तो हमें विजली के बिल में 6 रुपए तक कमिशन मिलता है तो उससे हमारी आमदनी बढ़ी है ये एक महत्वकांख्शी योजना है जो सभी को फाइदा पहुँचा रही है खास्तोर से ग्रामिनों को जो कई कारणों से कागजी कारे करने में लंबी दूरी ताय करते थे